KBC 15 में Khan sir और जाकिर खान से पूछे गए ये पांच आसान सवाल आप भी चुटकियों में दे देंगे जवाब। Kaun Banega Crorepati 15 के इकतीसवें एपिसोड में Khan sir और stand up comedian Zakir Khan Amitabh Bachchan के जोरदार परिचय, दोनों ही मुश्किल जर्नी बताने के बाद सवाल पूछने का सिलसिला शुरू हो जाता है। शुरुआत में कई आसान सवाल पूछे जाते हैं। Kaun Banega Crorepati का पंद्रहवां सीजन 14 अगस्त 2023 से शुरू हो गया है। शो में कई कंटेस्ट शानदार तरीके से प्रदर्शन करते हुए बड़ी धनराशि जीत रहे हैं। अभी तक शो को एक करोड़ रुपए की धनराशि अपने नाम करने वाले दो कॉन्टेस्ट मिल चुके हैं। इस लिस्ट में जसकरण और जसनील का नाम शामिल है। दोनों ही सात करोड़ के सवाल तक पहुंचे, लेकिन वहां पहुंचकर खेल क्विट कर दिया और एक करोड़ रुपया के साथ अपने घर लौटे। बीते दिन सोमवार को हर बार की तरह स्पेशल गेस्ट आए। एक खास गेस्ट थे Khan sir और stand up comedian Zakir Khan. Kaun Banega Crorepati 15 के इकतीसवें एपिसोड में Khan sir और stand up comedian Zakir Khan ने अपने संघर्ष की कहानी बताई और जाकिर खान ने बताया कि तीन महीने तक बिना नौकरी के उन्होंने कैसे दिल्ली में गुजारा किया। इसके अलावा Khan sir के बारे में खुद अमिताभ बच्चन ने बताया कि वे साठ लाख से भी ज़्यादा बच्चों को पढ़ा चुके हैं और दो करोड़ रुपया से ज़्यादा बच्चे उनके ऑनलाइन प्रोग्राम से जुड़े हैं। दोनों के सफ़र की जानकारी देने के बाद सवालों का दौर शुरू हुआ और खेल की शुरुआत में आसान सवाल से हुआ। पहला था एक्रेलिक और ऑल इनमें किसके प्रकार हैं, तो यहाँ पे आंसर था फ्रेंड्स रंग। दूसरा सवाल था इन इनमें से किस पेशे का मुख्य कार्य सोशल मीडिया पर पोस्ट करना होता है। ऑप्शन था इन्फ्लुएंसर, ऐसे चालक, माली और वकील। तो इन्फ्लुएंसर था। तीसरा सवाल था इनमें से क्या पारंपरिक रूप से चोखा के साथ परोसा जाता है। फर्स्ट वेट सवाल था और ऑप्शन में था चित्र विकल्प था नूडल, डोसा, लिट्टी और ब्रेड, जिसमें चित्र में लिट्टी दिखा गया। चौथा सवाल था यदि यह लंदन के लिए थेम्स और पेरिस के लिए सेन सेन है तो दिल्ली के लिए इनमें से कौन सा ऑप्शन है, और ऑप्शन में था यमुना, साउथ ब्लॉक, लाल किला, अरावली। तो सही जवाब था यमुना। पांचवा सवाल था चित्र में दिखाया गया सितारा वादक कौन है, और ये फर्स्ट वेज सवाल था और ऑप्शन था उस्ताद रईस खान, उस्ताद शाहिद परवेज खान, उस्ताद बिलायम खान और उस्ताद निशाद खान। तो यहाँ पे सही आंसर था उस्ताद शाहिद परवेज खान। अमिताभ बच्चन को घर घर में शो ने दिलाया अलग पहचान। बता दें कि सालों से टीवी प्रसारण हो रही है और शो Kaun Banega Crorepati हमेशा लोगों को दिल जीतने में कामयाब रहा और इस शो ने अमिताभ बच्चन को घर घर में अलग पहचान दिलाया है। हॉट सीट पर बुलाने से कि उनके अंदाज से लेकर सवाल पूछने का स्टाइल ने लोगों को दीवाना बनाया और सोनी टीवी और सोनी लिव पर Kaun Banega Crorepati का पंद्रहवां सीजन दिखाया जा रहा रात को नौ बजे। तो दोस्तों कौन कौन शो को देखते हैं और एंजॉय करते हैं इस वीडियो के नीचे कमेंट जरूर करेंगे। और आप भी अगर Khan sir के भक्त होंगे यानी Khan sir को आप अच्छी तरह से परिचय होंगे तो प्लीज़ इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए। अगर उनको पसंद करते हैं तो लाइक कीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।